तो इस वीडियो में Taste करने वाले Lahori Nimboo carbonated drink को, सॉफ्ट ड्रिंक को। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह से छोटी बॉटल यहाँ पे आपको जो है देखने मिलती है, जिसकी Price है ट्वेंटी रुपीज़। यहाँ पे आपको जो है लिखी देखने मिल जाएगी। तो यहाँ पे है इसकी Price ट्वेंटी रुपीज़, जो कि रीजनेबल है। सारी जो कमर्शियल ड्रिंक्स है इस Price में ही आती है, इस साइज़ की। थ्री हंड्रेड एम एल का नेट कंटेंट है। ये रहे इसके इंग्रेडिएंट्स, बेसिक इंग्रेडिएंट्स है, वाटर है, carbonated water, sugar, lemon juice concentrate equivalent to two point five percent lemon juice concentrate. तो बहुत कम मात्रा में जो है लेमन जूस यहाँ पे इन्होंने ऐड किया है, जो कि सारी कमर्शियल ड्रिंक्स भी ऐसे ही करती है। एसिडिटी रेगुलेटरी वगैरह वगैरह ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो। एज यूजुअल जो होनी चाहिए वही है। ब्लैक पेपर, ब्लैक सॉल्ट भी इसके अंदर है। और यहाँ पे जो है आपको इसके न्यूट्रिशन फैक्ट्स देखने मिलेंगे, तो आप इसे भी जो है पॉज करके पढ़ सकते हो। As per hundred M L, as per one sixty M L, तो ये सारे यहाँ पे आपको जो है देखने मिल जाएंगे। Again manufacturing date and best before आपको यहाँ पे देखने मिलेगी। ये रही इसकी मैन्युफैक्चरिंग, ये रही इसकी बेस्ट बिफोर। तो शेल्फ लाइफ है three to four months from date of manufacturing. Again आपको इसे जो है रेफ्रिजरेटर में रखना है। And taste best when serve chilled, तो ये अभी रेफ्रिजरेटर से बाहर निकालिए, तो वैसे टाइप की आपको जो इसे सर्व करने से पहले फ्रीज़र में रखना मैंडेटरी है। Refrigerate after opening and consume within twenty four hours. एक बार आपको आपने इसे खोल दिया, एक दिन के अंदर इसे कंज्यूम करना है। वैसे भी छोटी बॉटल है, इतना ज़्यादा टाइम कोई रखेगा नहीं, एक ही बार में पी लेगा। लेकिन यहाँ पे इन्होंने बताया है this drink contains edible floating substances, तो यहाँ पे तैरने वाली कुछ चीज़ें अंदर देखने मिलेगी, इसका मतलब ये ख़राब नहीं है। Salt and black black salt वगैरह ऐड की है इसमें जो है, लेमन जूस भी थोड़ी बहुत मात्रा में, तो इसलिए कुछ पार्टिकल्स तैरते हुए देखने मिलेंगे, तो डिफेक्टिव वगैरह ऐसे कुछ मन में मत लाइए। मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो यहाँ पे फर्स्ट कैरेक्टर जो मुझे देखने मिलता है वो है बी। तो बी के हिसाब से इस बॉटल की मैंने परचेस की, बॉटल की manufacturing Archian Foods India Private Limited इनके द्वारा जो है Valsad गुजरात में हुई है। ये लाइसेंस नंबर है मैन्युफैक्चरर का और यही ओनर है, इसलिए यहाँ पे इन्होंने लिखा है customer care address same as manufacturing unit address. Question queries होंगी तो इस एड्रेस पे, इस नंबर पे एंड इस मेल आईडी पे आप इन्हें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो चलिए अब इसे ओपन करते हैं और Taste करते हैं। आर्शियन या फिर आर्चियन प्रोनाउंसिएशन मेरा करेक्ट कर दीजिए अगर मैं गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ तो। फर्स्ट टाइम जो है इस ब्रांड के ड्रिंक को कंज्यूम कर रहा हूँ और ओपन करते ही सेवन अप वाली टाइप की जो है स्मेल आ रही है। सेवन अप कह सकते हो या फिर जो है लिमका कह सकते हो, यस, उससे रिलेटेड जो यहाँ पे मुझे स्मेल वगैरह आ रही है। तो चलिए Taste देखते हैं, लिमका सेवन अप की तरह है क्या। स्प्राइट तो नहीं, स्प्राइट ज़्यादा फिजी होता है। तो चलिए Taste करता हूँ। तो यस, जैसे मैंने एक्सपेक्ट किया था, स्प्राइट, लिमका, सेवन अप, उससे सिमिलर जो है आपको इसकी Taste वगैरह देखने मिलती है। और अच्छा खासा फिजी है, मतलब जो कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह इसके अंदर होने की वजह से एकदम झटका सा लगता है शुरुआती सिप में, जो कि आपको थम्स अप या पेप्सी पीते टाइम भी होता है। मैक्सिमम तो थम्स अप पीते टाइम होता है, पेप्सी में तो इतना नहीं झटकेदार, लेकिन ये वैसा है।
जो बहुत सारे लोगों को अच्छा भी लगेगा, मुझे भी अच्छा लगा। तो यस, लिम्का टाइप Taste है, लेकिन जो फिजीनेस है कार्बन डाइऑक्साइड की वो यहाँ पे अच्छी खासी देखने मिलती है, तो एकदम मज़ा आ जाता है इसको पी के। तो एट Price ऑफ ट्वेंटी रुपीज़ आप डेफिनेटली इस लाहौरी नींबू फ्लेवर आर्शियन के कार्बोनेटेड ड्रिंक को, सॉफ्ट ड्रिंक को ट्राई कर सकते हो, Taste कर सकते हो। वीडियो पसंद आते हो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को नीचे रेड बटन पर सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में।